So hello everyone, I welcome you all to The Concept YouTube channel. So आज का जो क्वेश्चन मैंने The Hindu सेशन में आपको दिया था, सो, उसमें बेस्ट आंसर किसका है वो वो हम देखेंगे। उससे पहले क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन क्या है। नो डील ब्रेग्जिट। देखो, इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है कि आपको ये देखना पड़ेगा कि इस टर्म का मतलब क्या है। ये मैंने आपको डिटेल में आज के सेशन में हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया था। अभी ब्रेग्जिट के बाद जो एक डील आपकी साइन हुई है और उसमें क्या-क्या प्रोविजंस हैं फ़िलहाल के लिए, क्यों ज़रूरत थी उस डील में, क्या-क्या चैलेंजेस थे, वो सारी चीज़ें हैं वो हम लोगों ने डिस्कस किया। अगर आपने उस सेशन को नहीं देखा है तो आ, मतलब इस सेशन को नहीं देखा है तो इसी चैनल के अंदर The Hindu एनालिसिस आप इंग्लिश में देख सकते हैं। हिंदी में देखना है तो लेट्स क्रैक UPSC CSE में जाके आप उसको देख सकते हैं। क्वेश्चन उसी पर बेस्ड है। तो no deal Brexit could have far reaching ramification both domestically and internationally in the context of Britain. मतलब ये जो आपको बताना है, could have far reaching ramification है ना, for Britain both domestically and international. मतलब आपको ये जो आंसर लिखना था uh, वो आपको लिखना ब्रिटेन के कंटेक्स्ट में, ठीक है। सो 15 मार्क्स में आप इंक्लूड कर सकते हो और टू फिफ्टी वर्ड्स में आपको इस आंसर को लिखना है। अब यहाँ पे जो एक, एक एंगल है, जब आप आंसर लिखते हो आपका पूरा का पूरा जो आंसर लिखा होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए। आप में से कई लोग जो आंसर सेंड भी करते हैं वो इस तरीके से आंसर को सेंड करते हैं, जैसे लाइन वाले पेज में आंसर सेंड कर दिया, या जो आप सेंड करोगे तो उसकी पिक्चर आप क्लियर नहीं लेते हो, क्लियर पिक्चर लो, वो ज़्यादा ज़रूरी है। UPSC की आंसर शीट आपकी इस तरीके से होती है और यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन लिखा है, इसमें आपको अपने पूरे आंसर को लिखना है। तो ये थोड़ा एक हैबिट डेवलप करोगे, आपको आइडिया होना चाहिए किस ये जो पेज है इस पेज के अंदर, ये जो पेज आप देख रहे हो इस पेज के अंदर कितने शब्द आते हैं, 80 शब्द आते हैं, 70 शब्द आते हैं, 70 80 कितने आते हैं, जिससे आप अपने आंसर को one twenty, one thirty, page, one twenty, one thirty words में ख़त्म कर सको। और अगर बड़ा है आंसर जैसे 250 वर्ड्स का है तो लगभग दो ढाई पेज में आपके आंसर ख़त्म हो जाए। ये सब आपको ध्यान में रखना है। सो, यहाँ पे पहला एंगल आपको नो डील ब्रेग्जिट के बारे में आपको बताना है। ब्रेग्जिट और नो डील ब्रेग्जिट को लिंक करते हुए आपको स्टार्टिंग करनी है और फिर जो सब हेडिंग्स आपको क्रिएट करनी है, मतलब क्रिएट करते हैं या फिर आप डायरेक्टली जो लिखते हैं, सो जो सब हेडिंग आपको क्रिएट करनी है वो है डोमेस्टिकली क्या इम्पैक्ट आपका है, ठीक है। डोमेस्टिकली, डोमेस्टिकली क्या इम्पैक्ट है, इसमें आपको पॉइंट्स मेंटेन करने हैं। और फिर आपका इंटरनेशनली क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है, इंटरनेशनली क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, इस, इसको आपको पॉइंट्स मेंशन करने हैं और फिर आखिर में वे फॉरवर्ड दो चार पॉइंट उस पर लिखने हैं। तो देखो, जब भी आप ऐसा आंसर, इस आंसर का स्ट्रक्चर एक पेज में क्रिएट करते हो, ठीक है, तो जो भी एग्जामिनर उसको आइडिया लग जाता है कि ठीक है, आपने आपको मतलब जैसे ही देखे उसकी नज़र जाएगी कि आपने इस पोर्शन को भी कवर किया है, इस पोर्शन को ही भी कवर किया है। इस क्वेश्चन के आंसर लिखने में ये नहीं देखना कि आप ब्रेग्जिट के बारे में जानते हो तो सारी चीज़ें ब्रेग्जिट के बारे में ही आप मेंशन करो। सो, आज का जो बेस्ट आंसर है वो हम लोग देखते हैं किसका है, डिस्कस भी करते हैं। दो स्टूडेंट्स हैं लेकिन एक को सेलेक्ट किया है, ठीक है। So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. आप अगर ias एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं Unacademy से जुड़ सकते हैं। आ, सिर्फ छः महीने बचे हुए हैं, नया बैच कोर्स आपका लॉन्च हो चुका है, ultimate G S six month batch course twenty twenty one और mission twenty one six month batch course for UPSC CSE prelims के लिए, जिसमें आपके top educators हैं, prelim test series with analysis है, PDF study material, interview preparation, सब कुछ इसके अंदर आपका इंक्लूडेड है। 28 December से ये शुरू हो रहा है, इसको मिस नहीं करना। मेरा भी एग्रीकल्चर ऑप्शनल शुरू हो रहा है, करंट अफेयर का कोर्स भी आपका जनवरी फर्स्ट से मेरा शुरू हो रहा है, तो वो सब आपके लिए अवेलेबल रहेगा। इसके लिए आपको Unacademy का Subscription लेना है, वन ईयर या टू ईयर्स का। Use the code S P live. Optional के लिए आपको सेपरेटली Subscription ऑप्शनल का लेना है, जीएस के लिए आपको जीएस का लेना है, और अगर आप दो हज़ार बाईस तेईस की कर रहे हैं तैयारी तो आप कंबाइंड Subscription ले सकते हैं। आपको जो अपने आंसर को सेंड करना है, अगर अभी तक आप नहीं सेंड कर रहे हो तो ये Telegram Channel है daily dose with S dot Pandey, S P current affairs से The Hindu के पीडीएफ पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो। ये सब Telegram चैनल्स हैं। Unacademy में आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Unacademy dot com slash at the rate S P live में। सो स्टार्टिंग में मैंने आपसे डिस्कस किया की पॉइंट्स के बारे में कि किस तरीके से आपको अपने आंसर में चीज़ों को स्ट्रक्चर करनी है, क्या क्या बातें करनी है, किन किन पॉइंट्स को इंक्लूड करना है, और साथ में ये समझना है कि जब आप ब्रेग्जिट के बारे में अगर आपको बहुत कुछ आता है तो सिर्फ ब्रेग्जिट के बारे में ही बातें करना शुरू नहीं कर देनी है। यहाँ पे आपको पॉइंट से जो पूछा गया है उस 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 पर ज़रूर से स्टिक रखना है अपने आप को, उस उस पर आपको फोकस रखना है। स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बता दिया कि जो सब हेडिंग्स हैं उन सब हेडिंग्स को आपको कैसे यूज़ करना है। अगर आप सब हेडिंग में लिखना चाहते हो तो अच्छा है, नहीं लिखना चाहते हो तो कोई बात नहीं, बट वो स्ट्रक्चर माइंड में आप ज़रूर से रखो कि डोमेस्टिकली क्या इंपैक्ट होगा, इंटरनेशनली क्या इंपैक्ट होगा, वे फॉरवर्ड क्या होगा। ये जो एक प्रॉपर स्ट्रक्चर, इस प्रॉपर स्ट्रक्चर के अंदर आपको आंसर लिखना है। दूसरी चीज़ क्या है, हमेशा से कहा जाता है कि अगर आपने कभी सपोज करो कभी भी आ, आपने कुछ पढ़ा ही नहीं तो आंसर कैसे लिखोगे, जैसे कई आपको बोलते हैं, तो बिल्कुल सही बात है ये। अगर आपको किसी के बारे में कुछ कंटेंट ही नहीं है तो कहाँ से लिखोगे। सो, इससे इसीलिए मैंने जो भी मैं आपको सेशन में एक्सप्लेन करता हूँ उस पर बेस्ड आपका क्वेश्चन होता है, जिससे कि आप फिर आसानी से लिख सकते हो। सो, जो बेस्ट आंसर है जो आइडेंटिफाई किया गया है वो बेस्ट आंसर है आपका आ, प्रियंका आ, प्रियंका शर्मा है।
तो प्रियंका शर्मा का बेस्ट आंसर है। तो इन्होंने, अगर आप देखोगे ये क्वेश्चन है, इन्होंने ये एक मैप भी ड्रॉ किया। सबसे पहली चीज़ आप समझो प्रेजेंटेशन पार्ट। कोई भी एग्जामिनर जब आपके आंसर को देखेगा वो प्रेजेंटेशन से बहुत इंप्रेस होता है। कंटेंट नो डाउट मैटर करता है, खाली प्रेजेंटेशन नहीं मैटर करता है, लेकिन प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करता है। कहीं ओवर राइटिंग नहीं है, वेल स्ट्रक्चर्ड चीज़ें लिखी हुई हैं। यहाँ पे European Union had help faster long period of economic prosperity and help keep the regained at peace. Brexit is the exit, Brexit के बारे में बताया है, ठीक है। और uh, इसके political expression of discontent among EU potentially causing disintegration of Europe and Brexit could have far reaching. तो ये जो इंट्रोडक्शन है, इस इंट्रोडक्शन में ये जब आप ब्रेग्जिट के बारे में बता रहे हो, इसके बाद जो एक पॉइंट आप मेंशन कर सकते थे वो नो डील ब्रेग्जिट से आप स्टार्टिंग कर सकते थे। मतलब नो डील ब्रेग्जिट क्या है, ठीक है। जैसे इन्होंने मेंशन भी वैसे किया है कि किस तरीके से डिसकंटेंट क्रिएट कर सकता, political expression of discontent among the European Union में countries potentially causing disintegration of Europe and Brexit could have far reaching ramification both domestically and internationally in the context of Britain भी और इन जनरल उस रीजन के बारे में आप कह सकते हो। सो ब्रेग्जिट डोमेस्टिकली की अगर बात की जाए तो आ, इन्होंने फिर इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट के बारे में बात की, सोवरेनिटी, सिक्योरिटी, ट्रेड, है ना, हैंडलिंग ऑफ माइग्रेशन क्राइसिस, हर एक पॉइंट को इन्होंने इंक्लूड किया है, ठीक है। सोवरेनिटी है, पॉजिटिव इम्पैक्ट पर इन्होंने आ, ये सब चीज़ों को इंक्लूड किया। दूसरा, अगर दूसरा एंगल्स पे देखो तो इन्होंने फिर नेगेटिव इम्पैक्ट के बारे में बताया है, slow down of economy, job के बारे में ये सब बातें की हैं, UK reliance on EU for all 75%। ये देखो, ये जो की पॉइंट्स मैंने आपसे The Hindu सेशन में डिस्कस किए थे उनको इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया। The Hindu सेशन इसी चैनल पे आपका इंग्लिश में है, देख सकते हैं। हिंदी में देखना है तो let's crack UPSC CSE channel में आपको मिल जाएगा। तो ये ये सब पॉइंट्स आपके आंसर को एक प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा करते हैं। अब देखो इन्होंने फिर इंटरनेशनली कुछ पॉइंट्स हाईलाइट किए हैं, जैसे peace and stability, international trade, business jobs, उसके बाद many countries see it also as an opportunity to expand their horizon and explore all the options with Britain. Britain के पास सिमिलर ऑप्शंस हैं। ब्रिटेन हैव टू और रीऑर्गेनाइज देयर, उसको अपने बायलैटरल टाइज को वो करना पड़ता है। इंटरनेशनल इंटरनेशनली भी कई पॉइंट्स uh, इन्होंने आपका मेंशन किया है। एक चीज़ हम इसमें इंक्लूड किया जा सकता था वो था वे फॉरवर्ड भी कुछ बताया जा सकता है कि किस तरीके से एक ऑब्जेक्टिवली कदम उठाना चाहिए। जैसे जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन कैसे अगर मतलब जो नो डील एग्जिट ब्रेग्जिट है इसको डील विथ डील ब्रेग्जिट करने की तरफ कदम उठाने की ज़रूरत है, जिससे एक बेटर रिलेशनशिप यू और ब्रिटेन के बीच में हो सके। एक दूसरा आंसर आपका है पी अवाले करके स्टूडेंट है, पी डॉट अवाले, ठीक है, तो इन्होंने इन्होंने भी बहुत अच्छे तरीके से चीज़ें प्रेजेंट की हैं। सो इन्होंने ब्रेग्जिट से लेते हुए चीज़ों को मेंशन किया है। फिर डोमेस्टिक लेवल में जीडीपी, रिस्ट्रिक्शंस और सिटीजन, ये डोमेस्टिक ट्रेड, इस पर इन्होंने बातें की हैं, ठीक है। इसके अलावा इंटरनेशनल लेवल पे भी इन्होंने टच किया है, border issues, maritime security, terrorism, और फिर इन्होंने प्रॉपर कंक्लूड किया है, ठीक है। तो ये आंसर है अगर देखा जाए। लेकिन ये जो पोर्शन है डोमेस्टिक इम्पैक्ट को, जैसे प्रियंका का जो आंसर है उसमें इन्होंने पॉजिटिव नेगेटिव इम्पैक्ट और नंबर ऑफ पॉइंट्स भी अधिक हैं उसमें, कंटेंट पार्ट इंटरनेशनली भी देखा जाए तो पॉइंट्स उसमें हैं, लेकिन यहाँ भी इन्होंने भी कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स इनको एक्सपेंड किया है। और इस चीज़ की अच्छी चीज़ क्या है कि इन्होंने चीज़ों को कंक्लूड किया है। और Britain will get opportunity to no trade with other non developing countries like India after exit from EU become sovereign state, it becomes easy. तो कुल मिला के यहाँ पे अगर आप कंक्लूड कर रहे हो तो वही बात आप कर रहे हो, तो ब्रेग्जिट, नो डील ब्रेग्जिट को विथ डील ब्रेग्जिट का मतलब डील के साथ जो है ब्रेग्जिट की तरफ मूव करने की चर्चा ऐसे की जा सकती है। तो ये थोड़ा से कुछ की पॉइंट्स हैं, दोनों ही आंसर अच्छे हैं, ठीक है। So congrats Priyanka Sharma and P Awale. आप लोग भी आंसर लिखो। नाइन ए एम को The Hindu का सेशन आपका होता है let's crack UPSC CSE channel पे, हिंदी में ये होता है। ट्वेल्व थर्टी पी एम को आपको इंग्लिश में the Hindu channel, the concept YouTube channel पे होता है। सो, जिस दिन वो जो क्वेश्चन होता है उसका बेस्ट आंसर उसी दिन आपका अनाउंस हो जाएगा रात को दस बजे। तो आपको अपना आंसर कोशिश करनी है कि मुझे पाँच बजे तक सेंड कर दें, अदरवाइज़ फिर आपके आंसर काउंट नहीं होंगे, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। सो, दोनों को congrats and keep writing, all the best, thank you. Like button आप ज़रूर से प्रेस करें और इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया। आप लोग अपने दोस्तों को, दोस्तों से या जिस भी ग्रुप में आप हैं तो इस चैनल को ज़रूर से उनसे शेयर करें, जिससे कि ये आंसर राइटिंग का जो ये इनिशिएटिव लिया गया है ये सभी तक इसका बेनिफिट पहुँचे। Thank you everyone, thank you.